ठीक है? मैं हमेशा से आप लोग से कहता हूँ, जैसे आप लोग तैयारी करते हैं, तैयारी करने के दौरान हमेशा एक चीज़ होनी चाहिए, फेस पे क्या रहनी चाहिए, स्माइल रहनी चाहिए। और जब एग्ज़ाम देने जाओगे तो इसी स्माइल वाले फेस पे कुछ किया जाएगा आपके आयोग के द्वारा, और यहाँ से छोड़े जाएँगे बाण। क्या छोड़े जाएँगे? बाण। कैसे बाण होंगे? एक तो अपने आप में उत्तराखंड के, अपने आप में हिंदी के, जीएस के, कंप्यूटर के, कुछ बहुत रीजनिंग वगैरह के। इसके बाद जो आपका रिजल्ट आएगा, अगर आप इस प्रकार का फेस बनाते हैं, यानी इस प्रकार का, इसी को बोला जाता है क्या, हमेशा की तरह बेहोशी का आलम, ठीक है, ये वो यही है। तो आप लोगों ने इन बाणों को क्या करना है, जीतना है, इनका क्या करना है, मुकाबला करना है, और इसके बाद भी रिजल्ट आपको कैसा रखना है, पॉजिटिव रखना है, ठीक है, तब आपका सिलेक्शन होगा। तो हर पॉइंट को आपने देखते हुए जाना है, कैसे तैयारी करनी है, क्या करनी है। बाकी।